हेलो दोस्तों स्वागात है आप सभी का 36 वाला चैनल में दोस्तों मैं जा रहा हूँ बूतेसवर नात महादियो मंदिर जिसे भुकर्रा महादियो या भाकुर्रा महादियो के नाम से भी जाना जाता है जो करियाबन जिले के मारोदा गाउं के पास इस्थित भगवान सीव का एक मंदिर है या गरियाबन जंगलों के बीच में है या दुनिया का सबसे बड़ा ट्राक्टिक सीवलिंग है राजधानी रापपूर से इस मंदिर की दूरी लगबग 95-95 किलिम्डर पड़ती है रास्ता अच्छा होने के कारण यहां आने में कोई दिक्कत परिजानी नहीं होगी गरियाबन के खुस्वरत जंगलों और पारियों से घिरे इस हेत्र में भरत की ही नहीं पूरी दुनिया का सबसे बड़ा सीवलिंग है खबर आती है कि जह माकाल और अनित सीवलिंगों का अकार घरता जा रहा है वहीं एक ऐसा सीवलिंग है जिसका अकार घरता नहीं बलकि हर साल बढ़ता जा रहा है यह सीवलिंग प्राक्ति के रुप से पन्न हुआ है हर साल महा सीवरातरी और सावन के सुमार को लोग कावरिया यहां आते हैं 36 रड में 12 जोदलिंग की तरह इसे अर्धनारिस्वर सीवलिंग के रूप में मानेता प्राप्त है इस सिमुलिंग में हलकी सी दरार है, इसलिए अर्ध नारी स्वर के रूप में भी फूज़ा जाता है सबसे खास बात यहा है कि सिमुलिंग का आकार हर साल लगतार बढ़ रहा है इसलिए यहां आने वाले स्वरधालूगों की संख्या हर साल बढ़ रही है यहां पोश्चने पर मंदीर का भव्य द्वा सबसे पहले दिखाई देगा अंदर आते ही बहुत सारे छोड़े छोड़े स्टॉल लगे हैं जहां सजावटी समान, बचों के लिए खिलाओने, प्रसाद और पुजा समान आरी चीज़े मिलती है पुजा समान लेकर मंदीर में जाएं, ओम नमा सिवाय का जैकारा लगातों के महादेव का द्रशन करें यहां और बे कई मंदीरे हैं सिवलीं के सामन भगवान विस्निंग के कलकी अवतार की मुर्दी बना हुआ है आगे जाने पर संत ब्यास मंदीर, हनमान मंदीर, राम मंदीर है वहीं दूसरी तरब गनेश मंदीर, स्री एश्मिनरान मंदीर और रामेश्वर मंदीर है यहां बहुत सारे बंदर भी हैं जो किसी को नुशान नहीं पहुचाते हैं आप उन्हें परसाथ खाने को दे सकते हैं यहां का महौल बहुती बढ़िया और सांत है, यहां आगर आपको अच्छा जरूर लगेगा कहा जाता है कि आज से कई साल पहले पारा गाउं के किसी जमिनदार की यहां पर खेती बारी थी वासाम को जब अपने खेत में जाता था तो उसे खेत के पास एक टीले से बैल के उकारने और सेर के डारने की आवाज आती थी कई बार इस अवाज को सुनने के बाद उसे मिंदान ने यहाँ बाद जब गौओं के लोगों को बताई तो सभी ने आसपा जानवर को घुजने की कोशिस की लेकिन किजी कोई जानवर नहीं मिला तब से टीले के प्रति लोगों की स्रद्धा बढ़ने लगी तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक और सियर जरूर करें और इस तरह का वीडियो देखने के लिए इस सेनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो मिलते हैं अगली वीडियो में जा भारत जा शात्ति गुडू